तो फिर ये सरकार किसलिए बैठी है, फिर सरकार को इस्तिफा दे देना चाहिए, अशोग गैलो जी को इस्तिफा दे देना चाहिए, यदि उनके पास पैसे नहीं है, हमेशा जब जब कॉंग्रेस की सरकार बनी है तब तब खजाना खाली, खजाना खाली, खजाना खाली, मोधिजी ये देदो, मोधिजी वो देदो, मोधिजी फलाना देदो, मोधिजी दिमका देदो. भारती जनता पार्टी के साशनकाल में पैसों की बहचार होती थी. और अब मानिय मुख्यमंत्री जी ने विदायक कोटे पर भी कैंची चला दिये. Delhi World Public School, India's No.1 Emerging School, जहां है Cadmex, Sports and Performing Arts का बहतरीन कॉंबिनेशन. Admissions open from Pre-Nursery to 9th. और अब ये रोड भी मेरे द्वारा बनाई जा रही है. तो विकास के काम जैसे जैसे बजट आवंटन होता है. क्यूंकि पैसों की आशकता होती है हर किसी कारे के लिए. भारती जनता पार्टी के साशनकाल में पैसों की बहचार होती थी. और उस बहचार के कारण से ये दोनों बड़े-बड़े मार्ग लगबग 50-50 लाग की लागत से बने और आने वाले समय में हम लगबग 20 लाग रुपे की लागत से दानमल माथुर कॉलोनी की सड़कों का भी निर्मान कारे का शिल्यानया सीगरी करने वाले हैं. तो मैं विधायक हूँ लेकिन विपक्ष में बैठें, विपक्ष में बैठें के बावजूद भी सरकार से नियमित रूप से सरकार के क्यानों में जोड-जोड से बोल करके उनको जंजोर करके किस तरह से बजट लाते हैं, वो लाकर के ये काम कराने की कोशिश कर रही हूँ ये कार्य बीजेपी के शाशनकाल के अंतिम वर्ष में मैंने स्विक्रत किया था विदायक कोश से लेकिन एक साल पूरा बीत जाने के बाद में ये कार्य का शिलानियास आज हो रहा है विदायक कोटे के पैसे को मानिय मुख्य मंत्री जी ने तकनीकी अर्चडों को लगा करके उसको ब्लॉक कर दिया और पिछले विदायक विदानसबा सत्र में मेरे द्वारा जब ये बाद प्रशनकाल के माध्यम से उठाई तब ग्रामिड विकास मंत्री जो कॉंग्रेस के प्रदेश अद्यक्ट भीए सचिन पाइलेट उन्होंने विदानसबा में खड़े हो करके विदानसबा के पटल पर मुझे और पूरे सदन को ये आश्वस्त किया था कि अनीता बदेल जी के विदायक कोश से जो भी कारे स्विक्रत हुएं उनको 6 महिने के अंदर-अंदर करा दिया जाएगा उसके बाद में ये कारे अब शुरुआत हुए हैं जो कॉरोना के कारण से लॉकडाउन की विज़े से 3 महिने डिले इसका शिलानयास हो गया तब तक उनके कानों में जू नहीं रहंगती है इसलिए मैं कहना चाहती हूं कि पहले विदायक कोटे में इस प्रकार की परिशानिया नहीं आये थी और अब मानिय मुख्यमंत्री जी ने विधायक कोटे पर भी कैंची चला दिये अब विधायक कोटे से कोई सड़क निर्मार कारे नहीं होंगे आने वाले दो वर्षों तक उन्होंने इस पस रूप से ये कहा है कि आने वाले दो वर्षनों तक सिर्फ और सिर्फ मेडिकल की सिवाओं पर ही ये विदायक कोश खर्च किया जाएगा तो सरकार सड़कों के लिए पैसा ना दे विदायक मोदे देना चाहे तो विदायक मोदे के बजट पर भी आप कैंची फेर दो तो फिर ये सरकार किस लिए बैठी है फिर सरकार को इस्तिफा दे देना चाहिए अशोग गैलो जी को इस्तिफा दे देना चाहिए यदि उनके पास पैसे नहीं है हमेशा जब जब कॉंग्रेस की सरकार बनी है तब तब खजाना खाली, खजाना खाली, खजाना खाली, मोधी जी पैसे भेज़ दो, मोधी जी ये दे दो, मोधी जी फलाना दे दो, मोधी जी डिमका दे दो, मोधी जी के तकाल में पहली बार जीरो बैलेंस वाले खातों में 5500 रुपय आए नी तो ये इंदुस्तान का इतियास है इतियास कभी किसी के खाते में आज तक एक भी फुटी कोडी आई हो नरेंद्र मोधी जी के शाषनकाल से पहले तो कोई मुझे इतियास के पन्नों को पलट करके निकाल के दे दे कि ये हमने उससमें दिया था इसलिए मन दुखी होता है और इसलिए गुसा भी आता है इस कॉंग्रेस की सरकार पर पर निश्चित रूप से आज मैं दक्षिन की विधायक होने के नाते से जनता का नेत्रत्व करती हूं और करती रहूंगी जनता की हर समस्या में उनके साथ हूं और कहीं से भी बजट लाना पड़े चाहे सरकार से जगड के लाना पड़े चाहे लडाई करके लाना पड़े पर हम विकास की काम आने वाले समय भी कराएंगे इतना ही कह करके मैं अपन झाल